नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना उल्योप्रेटी कीवी केस प्रोग्रेम में पर फिर आपका स्वागत है साथियों आज वुँन बाद करेगे जिरो स्टोमिया जयानी आपके मुंने स्लाइव़ा न बनना यानी कि मुने तूखना बनना लिए यानी कि ड्राय माउट के रिस्टव मिफैंट होगिए है जो आकी जिनल्रेट्रे रिट्व हिल्ट को और जिनका मुंस उता है जिनका कि अगर किसी को होता है तो उसका डाइशन कर रहता है और भाइश से परिषान रहता है होमियोंपर्थी में साथ यों कारगर दवाएं हैं आपके ड्राइमाउट को ठीक करने की जो आपको सलाइवा को पुर्णा बनाने के लिए हेल्प करके आपको नॉर्मल कंडिशन में लिहाएंगे बताएंगे साथियों ऐसी दसकारगर दवाएं आज आपको जो आपके 3 माउट को ठीक कर सकती है सबसे पहले साथियों जान लेते हैं ड्राह मउट होता किया है और सबसे इसाथियों मुद का सूखना है और मु 노 का सूखता है मुह तेख सूखता है जब तो आपका saliva कम बनता है, यानि आपके मुँमें saliva कम बनने से जो मुथ सुखता है, अचिपकता है, उस इस्टिटी को dry mouth कहते हैं, उसको technical register 0-stermia है, dry mouth के साथ हैं बहुत obvious symptoms होते हैं, बहुत समाल symptoms होते हैं, सबसे बदा symptom एई है कि जब आप का जो saliva बनता है, और वह कम हो जाता है और हमकंग हो जरता है तो आपके मुनीग जिपका बना धाए चिपपकने रहाता है जिसीपकने रहता है Konерм Eco सर्फीली का हो ग़िया संद्ञ हो गया शांतियों गया है। नीम्हेर स्क्षचे रिघ सब्सक्राइट हो गया प्रता है। इसके कामों पर बाख कर लेते साथि हूं, Dry Mouth के तमाम कारण होते हां, इसमें की aging process एक कारण होता है, cancer radiation की therapy किसी को दी जाती है, वो एक कारण होता है, कई इस सारे Medication's होते हैं जो आपको Dry Mouth कौस करते हैं, इसके अलाबा कोई नर्व injury हो जाती है, तो फिर जो है वो आपके Dry M माउट experience करते हैं यानि मुह अपना आप चिपका चिपका सा टन महसूस करते हैं बहराल परशानी है तो उसका इलाज भी है हम आपको बताएंगे ड्राय माउट या नीजी रोस्टोमिया को खत्म करने की 10 कारगर घुमियों पर ठीक दवाएं दवाएं बताने से पहले साथियो बता देना चाहते हैं कि यहां दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा बिना कुसल चिकिसत से प्रिस्टाइब करे बिना ना दे चलते साथियों बताते हैं आपको ड्राय माउट को खत्म करने की 10 कारगर हुमियों परतिक दवाएं साथियों सबसे ब्राइना एलबा ले सकते हैं ब्राइना एलबा 30 पावर में दो दो बूल दिन नकीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका माउट मू और लिप्स जो हो ड्राय है वहाँ वापस मॉस्टराइज हो गए और आप कमफर्टेबल मैसूस करने लगे जो ब्राइना एलबा मेड तो आप ब्राइना ले सकते हैं ब्राइना के मरीश को गले में भी बहुत खरास और रुखापन रहता है या दवा लेने से आपका मूँ भी जो सुखापने खत्म हो जाएगा और आपके जो गले में सुखापने वहाँ भी खत्म हो जाएगा फिर साथियों कि स्थिती आती ह कि आपके पसीना बहुत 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 सूपता है अगर यहां इस्थिती के आपके पसीना बहुत आता है स्वेट बहुत इल्चार्ज होता है और आपका मुह बहुत सूपता है अगर यहां इस्थिती वह तो इसको ठीक करनेगी उम्यों पैथी में कारगत हुआ विरेटर्ण ऐल्बम है अब विरेटर्ण ऐल्बम 30 पावर में दो दो बूर्डिंग में तीन बाल ले ले यहाँ दब आपको लाव दे देगी और आपके परस्पाइरेशन को भी सीमित करें और आपके ट्राइमाउट को कतम करके दोनों बातों का बलेंसिंग बढ़ाती है आपको फिल गुट फैटर देगी एक इस्तिती साथी हो आ सकती है ट्राइमाउट की कंडिशन में क्या कम हो इत्ता सुप गया क्या की जुबान उपर तालू में चिपक गई जब आप सुबा उठते हैं तो आप यह कहते हैं साथ हम सुपा उठते हैं तो हमाई तालू पे जुबान चिपकी हुई लगती है तो अगर ऐसी कंडिशन हो आपको या आपको ऐसा एसा एसास हो तो इसको ठीट करने की हुमें उपएट लिए बहुत कारगर दबाह है नक्स मॉसकाटा नक्स मॉसकाटा थर्टी दो दो गूंटिन में टीन बार आप ले ले आप देखेंगे कि आपका जो इतना सुखा मुह है कि आपकी जुबान तक तालू से सुबा चिपक जाती है वहाँ कैफियत खतम हो गई और आपका मौथ बुना उसमें सलाइवा बनने लगा और आपका पूरा फिजियोलोगी ठीक हो गई पिर साथ एक इस चिति आती है कि आपके ब्राइ मौथ है और आपके बहुत जलन हो रही है अगर यहाँ इस चिति हो कि आपका जो टेस्ट बर्स है उनमें बहुत जादा जलन हो रही है तो उसको ठीक करने के उनमें पैटी में बहुत का अगर दबाय है सलिसिलिक आसेट आप सलिसिलिक आसेट 30 पावर में 2-2 बूर्टिद में 3 बा ले सकते हैं यह दब आपके मूँ की डायनेस को भी खत्म करेगी और आपको रहात देगी पिर साथ यह एक स्थिति आती है कि आपके मौँठ में डायनेस हो गई आपका मूँ सूख रहा है आपके लिप्स भी क्रैक हो रहे है अगर इतना ज़्यादा सुखा पनूँ कि आपको मूँ सूख रहा है मूँ में चाले भी आ रहे हैं आपके लिप्स भी क्रैक हो रहे है और आप कुछ भी खा रहे है तो बड़ा करवा लग रहा है नंकीन लग रहा है तो गर यह स्थिति है तो इसको ठीक करने के उम्हें प राय खतम हो गए आपके मूँ के छाले खतम हो गए और आपको जो करवा पन लग राय खाने में वहां खत्म हो गया और आपको जीवन आसान हो गया फिर साथी वे किस्थिति आपके माउग के बहुत जादा ट्राइनेस है कि शक्क्र भी मूं में नहीं पिगल रहे है अगर सिति आप में हो गीशकर धी आपके मूँ में नहीं पिगलती है और आपके मूँ में बत्वू में बत्वू रहती है और एक वाइप वाइट वाइट कोटिंग चमी रहती है तो उसको ठीक करने कि वे Atlanticри액 डाब मस्तुले सकते हैं अगर आपका माउख बिल्कुल घ्राय है इ यहाद अब आपकी टन अपका चोईस है, आप मर्कुरियाल परिंद्रिस को लेकर अपने को लाप करा सकते हैं, यह किस्तिती आती यह साथ ही उटा है मापकी कंडिशन में, कि आपका सलाइवा बिल्कुल थूप जो है, वाँ बिल्कुल लार बिल्कुल सूप गई, और लार इ करने के उम्योपेथी में डवा काली बाइक्रोम, आप काली बाइक्रोम थाटी दो दो बूलिर में तीन बार ले ले, आप देखेंगे कि आपका जो व्यकुल ट्राइव माउथ हो गया है, इसमें कि जो लार बन रही थूप बन रहा है वहाँ उसको आप खीच सकते, उस तर काली बाइक्रोम दो जो इस्टिंग सोती है जो थूप होता उसमें पीला पत होता है, यलो इस तरह होता है, अगर आप यहां करेक्टर देखाए तो निष्टित रूप से आपकी दोबा काली बाइक्रोम है फिर साथ यह इस्थिति आती किसी-किसी में कि उनके ड्राइ माउ निष्ट हो गया उनके गम से बहुत ब्लीडिंग होने लगी, अगर यहां इस्थिती है कि आपकर ड्राइ माउथ है और आपके गम से ब्लीडिंग हो रही है और आपका शरी दुबला पतला और यह कह र安 भाम इन इस्थिती है तो इन इस्थितीहों से में पचनले की एक कर देगी एक स्थिथी आती साथ हो डाय माउट के कंडिशन में कि आपका मुह बहुत सूप गया है सलाइवा बिल्कुल नहीं बन रहा है और जो सलाइवा बन भी रहा है वहां सलाइवा कि बहुत कम है और इतनी आपकी कला सूप गया है कि आपको यहां पर कसाव मैसूप हो अर्व बोलने में विलिक्कत हो रही है तो अगर यहां कि इस्ति आप अपने में देखे हैं डाय माउट की केस में तो निशे फूर से आपकी दवाब बलेड़ोना है अगर आपका माउट आपको अपने गले पे कसाव लग रहा है और आपको बोलने तत में दिक्कत हो रही है तो बले डोना आपकी डग of the choice है यह आपकी समस्या हो खतम करके आपको ठीक करने में मदद करें एक इस्तिती आती साथी हो किसी के ड्राय माउथ है और उसकी जुवार मिल्कुल ऐसे सुग में बहुत कारगर दभा है और दभा का नाम है हायोसाइमस आप हायोसाइमस थैटी दो दो बून दिन में तीन बात ले सकते हैं या खुद ले सकते हैं इसको ड्राय माउथ हो तो जुबान बिल्कुल ही सूग गई है और बोलने तक वो चिटकती है तो आपकी टर्वार दो हायोसाइमस है हायोसाइमस के पिशिट के नॉर्मली लैसिवस मेनिया होता है यानि वो थोड़ा सा सेल सेक्सुल एक्टिविटी में जादा इंवाल्व रहता है उसको न्यूडिटी पसंद होती है और वहां उनी सब्सक्रीयों की तरफ आकरसित जैदा होता है ऐसे मरीजों की टकवतर चॉइस है पिर साथ में कि सितिय आदी रायमाउट के केस में कि आपका माउथ बहुत राए हो रहा है और सुखा आप उत्यूंधे मूं में बथ्भू खौत होती है मूह तो सुखा हय और जो सुभा उट रहे हैं तो मूं में बथ्भू खौत है अगर यहाँ 30 पावर में 2-2 बूल दिन में 3 बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपका सुबा उखते हो तो मुझ भौख सुखता हो मुझ से बद्बू आती हो आपको प्यास बहुत कम लगती हो तो आपको इस समस्या को खत्म करने की दवा पल से चिला है इसको आप 30 पावर में ले और अपने आपको ठीक करने में मदद करें 21-23 जब बच्चों में 12-13 साल पर हार्वोनल जेल होता है उस समय उनका मुझ सुखता है तो अगर यहाँ कंडिशन है कि जब प्यूबर्टी की एज बच्चे अटेल कर रहे हैं उस समय उनका ट्राय माउथ हो गया है तो उसको ठीक करने की हुमियोपर्थी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है औरम मिटालिकम आप औरम मिटालिकम 30 दो दो भून जिन में तीन बार उन बच्चियों को दे सकती है जो अपने प्यूबर्टी की एज को अटेन कर रहे हैं और उस समय उनका मूँ बहुत सूख रहा है इस दवा से उनका जो यहां ट्राक्फॉर्मेशन है बाड़ी का यहां भी स्मूध हो जाएगा उनका सलाहिवा का सिक्रीशन भी पढ़ जाएगा और लाइकवाइज उनका ड्राय माउट पीखत हो जाएगा एक इस चिती जो आप दोर पर देखी जाती है साथी जब आपके ड्राय माउट होता है तो आपके मूँ में छाले आते गड़े ऐसे पढ़ आते जिसको एप्था कहते हैं मौट अलसर कहते हैं तो अगर आपके मूँ में छाले आ रहे है और आपका मूँ बहुत सूपता है तो हुमियो पर्थी में छाले सतम करने की और मूँ को ठीक करने की बहुत काज़र दवा है बोरेक्स आप बोरेक्स 30 पावर में 2 दोगों दिन में 3 बार ले ले बोरेक्स यह वही है जिसको की हम लोग सुआगा कहते है हिंदी में एक जो कंपाउंड आता है जगा जगा मिलता है सुआगा तो वही बोरेक्स उसी की दवा है तो बोरेक्स मुँँ के ज़ाले भी सही करने की बहुत अच्छी दवा है और बोरेक्स आपके ड्राइ माउट को खतम करने में भी बहुत अथी दवा है अगर आपके उपर चालू का सिंटम है और आपके मुँ में जलब और गर्मी आपको महसूस होती है तो आपका ड्राइ माउट को ठीक करने की पोरेक्स है फिर साथियो एक स्थिती आ सकती है किसी को कि उसके ड्राइ माउट हो और मुँ में इतनी ज़्यादा जलन लती हो कि उसको परफ का पानी चाहिए अगर यह स्थिती आप में हो कि आपको इतना ज़्यादा मुँ में गरम लग रहा है कि आपको परफ के पानी से अराम होता है और परफ खाने से अराम होता है उस कंडिशन में ड्राइ माउट को ठीक करने की बहुत कारगर दभा है ऐलूमेन आप एलूमेन थर्टी दो दो बूल दिन में तीन बार ले ले आपका जो ड्राइनेस का एक्स्ट्रीम है और जलन का जो एक्स्ट्रीम है मुँ में वहाफ हतम हो जाएगा और आपका सलाइवा सिक्रीशन भी पड़के यानि थोग का ज्यादा बनना शुरू हो जाएगा और आपका ड्राइ माउट यानि जीरो स्ट्रोमिया थाग हो जाएगा फिर साथी में किस्ट्री आती है कि आपके जो मुँ हैवा सूख गया है और जुबान जो है उसमें चुभन हो रही है जैसे बरईया के काटनी की चुभन होती है इस तरह का स्टिंगिंग टाइप आपके सेंसेशन पेन हो रहा है आपके टंग में और आपका मुँ पूरा तो उसको ठीट करने की हुमियोपैती हो बहुत अच्छी दवा है एपिस मेलिफिका एपिस 30 पावग में दो दो बून दिन में दीन वाए हर वो मरीज ले सकता है जिसके मुह में जो है मुह सुखता हो जुबान में चुभन होती हो उसको प्यास लगधर बिलकुल नहीं लगत है तो हगज ड्राइं माउठ की भी ऐपिस पहुत अच्छी दवा है फिर साथ यह स्तिती आती है वकष्य सिनरियो में से एक होता है कि मुह इलता सूख जाता है कि मरीज अपनी जुबान तक बहार के निकाल पाता तो गड़ा फ्रया है इस्तिती कि आप जुबानी बहार में निकार पारें, टंग को प्रिटूडी निकार पारें, तो इसको ठीट करने के हुमें उपरती लिए बहुत कालगर दभा है, लेकैसिस, आप लेकैसिस वानियें के 3-5-5 मिनिट के फासले पर भी क्लिए ले सकते हैं, आप देखेंगे कि आपका मुँ भी सही हो गया, आपका ड्राइ माउट भी खतम हो गया, और आप जो टंग प्रिटूड नहीं हो पारें, टंग बहार जुबार नहीं आ पारें, वहार भी नॉर्मल अपने कोर्स में आने लगी, पिरसाती में किस्तिती आती है, कि आप सुबा सुबा उठे और आपका मुँ बहुत सूखा हुआ है, और आपको कुछ खा नहीं पारें, आप सुबा नाश्टा नहीं खन पारें, तो अगर ऐसी कंडिशन आपको अपने में लगे, कि आपका ड्रफो ट्राइम आउट है, औ आप कुछ नहीं खा पारें और आपका मुँ बहुत सुखा हुआ है, तो उस कैसियत को समस्या से निपटने की बहुत इथी रभा हुम्योपती में सलफर है, आप सलफर वनियम की तीन खुराग पर परच्पर्चुनेट के फासले पर विकली ले सकते हैं, अगर आपका देल तक चांगते हैं, और सुबह देल तक उठते हैं, अगर इस तरह की कैसियत आप में है, तो सलफर आपका ड्रग आपता चॉइस है, साथ हुआ, एक मेडिकल कंडिशन में की ड्राइमाउट इसमें बहुत पाए जाता है, वहा है डाइबुटीज, डाइबुटीज मेलि बहुत कार दवा आस्निक अलबम है, आप आस्निक अलबम 30 दो दो बून दिन में 3 बार उस मरीज को दे सकते हैं, इसको ब्लड शुगर यानि डाइबिटीज हो, उसका मूँ सुखता हो, उसको थोड़ी थोड़ी देर पर प्यास लगती हो, एक बार साती हुम आपको बताना चाहेंगे, आस्निक अलबम ब्लड शुगर की मेरे इस आपसे नमबर एक दवा है, अगर आपको डायबिटीज है, आप आस्निक लेके देखें, आपको वंदर्फुल रिजर्ट आपको मिलेंगे, ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में, इसका 30 पाबर 2-2 बूज आप दिन म सुगता है और आपको ब्लड शुगर है, तो आस्निक अलबम आपकी drug of the choice है, दो और दवाए हैं, पहली है यूरेनियम नाइट्रिकम और दूसरी है फॉस्फोरस, यूरेनियम नाइट्रिकम 30 पावर में दिन में तीन बार, और फॉस्फोरस वर यह की एक खुरास weekly, हर वो म आपकी इवलीन में शुगर आ रही है, तो वो है डायवेटीज के ठीक करने की बहुत कालगर दबाए, प्लस आपके ड्राय माउथ को खटब कर देगी, एक इस्तिति और साथियों आ सकती कि आपका मूँ रात में जाला सुपता है, तो आप रात में लेटे तो मूँ बहुत सुपता है, तो अगर या इस्तिती है कि रात में जब आपको लेटे हो तो आपका मूँ सुपता हो, तो उसको ठीक करने की होने पहती बहुत कालकर दबाए, कोकुलस, इंडिकस, आपको कोकुलस 200 पावर में, 2-2 बून दिन में तीत बार ले ले, जो आपको रात को मूँ कड़वा पन लगता है, वा इस्तिती से आपको ठीक कर देगी और आपको सुस्त कर देगी, जैसा कि साथियों भी चर्चा हुई थी सिंटम्स में, कॉसे में, कि आपका जो ठीक के ट्रबल है, उससे भी आपका ड्राय माउथ हो सकता है, तो अगर आपके ठीक के ट्रबल से द्राय माउथ हो, तो उसको ठीक करने की हुवे उपरती है, बहुत कारगर दवा है, और दवा का नाम है प्लैंटैगो, आप प्लैंटैगो 32 दोगों दिन में 3 बार, या प्लैंटैगो का मदद ही चल, पुटी नौस 2 टाइक से ले सकते हैं, आप देखेंगे कि इगर टू इस रिलेटेट टमू से आपके मुँ सूख राय, ड्राय हो रहा है, तो प्लैंटैगो बहुत अच्छी दवा है, वो आपके सलाइवा के सिक्रीशन को बढ़ा के आपके ड्राय माउथ को खत्म कर देगी, फिर साची एक इस्थिति आती है, कि आपके मुँ में जो लार बन हो, तो इसको ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है, साइक्ला में, आप साइक्ला में 30 हो दो बहुत दिन में 3 बाल ले ले, आप देखेंगे कि जो आपके नंकीन टेस्ट वाला सलाइवा है, जो बिल्कुल आपको इरिटेट कर रहा है, वहाँ नंकीन पन सौ लाइवा नंकीन पना स्लाइवा इसमें करवापन है, खाट पन है, तो थास cyníb में 30 बाल बिल्कू ले ले, टेक करना के नेमहिधा उत्म होमियोपैं, बहुत ऑक्छी द्वा इनिश्या अमारा है, आप इनिश्या खटती है, यहाँ आपके मूंह में 30 दूवां नंकीन टिन म कर देगी फिर किस्टी आती साथियों जो आपका सलाइवा बन रहा है थूप बना मीठा है तो अजर थूप में बहुत ज्यादा मीठा पन है जो इरीटेबिल आपको लग रहा है तो उसकी जो सुटने से उसको खत्म करने किया कम करने की उम्हें पहते हैं बहुत अथी दवा क आप चैममिला 200 पावर में दो दो पूद निन में तीन बाल ले ले आपका जो सलाइवा है उसका जो मीठा पन हो जाएगा आप तो पर कैममिला को हम लोग बच्चों की गुस्से को कम करने की दवा के रूप में चिच्ड़ेपन को दूर करने की दवा के रूप में लेगते प्रयास करा है कि कई चुछ सवालों का जवाब आपको मिल जाएं वेडियो सिता मात्यम है अगर आपके उमन में साथी कोरी हो कोई तो आप आप नीचे यह गये नंबर में नोटिफिकेशन में फोल नंबर दिया उसपर अपने कोरी वांसेप कर सकते हैं या YouTube अगर साथियों आपको यहां हमारा प्रयास पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब आपने तरह होगा और उसे सब्सक्राइब कराईएगा, शेर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन के आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वी करेंगा! क्लिक करेंगा! झाल